yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूं योग का एक नया वीडियो। लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें, क्योंकि yoga kranti parivar के इस यूट्यूब चैनल पर आपको योग से संबंधित सारी जानकारी मिल जाएंगी। योग की कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो तो वह सर्वप्रथम हम यहाँ पर डालते हैं। योग की कोई भी वैकेंसी हो तो वह भी सर्वप्रथम हम यहाँ पर डालते हैं। UGC NET, YCB या योग के कोई भी अन्य एग्ज़ाम हो तो उनकी भी तैयारी बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से करवाते हैं। हमारे यहाँ पर आपको प्रश्न संग्रह मिलेंगे, जिनको हम स्मार्ट फैक्ट भी कहते हैं। मतलब एक ही लाइन में आपको प्रश्न भी मिल जाएगा और उत्तर भी मिल जाएंगे। आज हम बात करने वाले हैं हठ योग की। हठ योग के अंतर्गत हम बहुत ज़्यादा बात नहीं करेंगे, क्योंकि हठ योग पर आपकी अलग से यूनिट भी है। पाँच नंबर जो यूनिट है UGC NET के सिलेबस के अनुसार, उसमें आप देखेंगे बहुत सारे हठ योग के ग्रंथ हैं। तब हम उन ग्रंथ को डिटेल में पढ़ेंगे। आज हम सिर्फ जानेंगे हठ योग क्या है। UGC NET के यूनिट नंबर एक में हठ योग, कर्म योग, ज्ञान योग, राजयोग, मंत्र योग आदि दिए गए हैं। तो उसी के अंतर्गत हम सिर्फ थोड़ी सी बात करने वाले हैं हठ योग के बारे में। तो देख लेते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, हठ योग का उद्गम भगवान आदिनाथ अर्थात शिव से माना जाता है। आप सभी को मालूम ही है कि हठ योग का उद्गम जो है आदिनाथ अर्थात शिव से माना जाता है। कोई नई बात मैंने नहीं बताई। आज का दूसरा प्रश्न, हठ योग की परंपरा नाथ परंपरा है। यह भी आपको मालूम होना चाहिए कि हठ योग की जो परंपरा है वह नाथ परंपरा है। आज का तीसरा प्रश्न, हा का अर्थ है हकार अर्थात सूर्य नाड़ी। ठा का अर्थ है ठकार अर्थात चंद्र नाड़ी। यहाँ पर हा का क्या अर्थ है, ठा का क्या अर्थ है, वह बता दिया गया है। अगला प्रश्न, हठ योग के इसी हकार तथा ठकार शब्द को संस्कृत शब्दार्थ कौस्तुभ ने भी स्वीकार किया है। आज का छठवां प्रश्न, सिद्ध सिद्धांत पद्धति के अनुसार हकार मतलब सूर्य तथा ठकार मतलब चंद्र नाड़ी के योग को हठ योग कहते हैं। तो हठ योग किसको कहा जाता है वो यहाँ पर बताया गया है कि हकार तथा ठकार नाड़ी के योग को हठ योग कहते हैं, मतलब सूर्य चंद्र नाड़ी के मिलन को। सातवां प्रश्न, योग शिखोपनिषद में भी हकार का सूर्य तथा ठकार को चंद्र मानकर सूर्य और चंद्र के संयोग को हठ योग कहा गया है। यहाँ पर योग शिखोपनिषद में क्या बताया गया है उसके बारे में यहाँ बताया गया। आज का अगला प्रश्न, योग शिखोपनिषद में योग की परिभाषा देते हुए कहा गया है कि अपान व प्राण, रज व तेजस, सूर्य व चंद्र तथा जीवात्मा व परमात्मा का मिलन ही योग है। योग शिखोपनिषद के अनुसार योग की परिभाषा क्या है वह यहाँ पर मेंशन की गई है, आपसे पूछी जा सकती है। हालांकि हम यह उपनिषद भी पढ़ेंगे आगामी समय में, तब डिटेल में समझेंगे। आज का नौवां प्रश्न, जिस प्रकार चाबी से हठात किवाड़ को खोलते हैं उसी प्रकार योगी कुंडलिनी के द्वारा मोक्ष द्वार का भेदन करते हैं। आज का दसवां प्रश्न, यह हठयोग भवताप से तप्त लोगों के लिए आश्रय स्थल के रूप में है तथा सभी योगाभ्यासियों के लिए आधार है। यहाँ समझाना मुझे ज़रूरी नहीं लग रहा है। मैं बहुत ही जल्द आपके सारे नोट्स बनवाने वाला हूँ, इसलिए आपने देखा होगा मैं एक दिन में दो से तीन वीडियो भी डाल रहा हूँ, ताकि UGC NET exam से पहले आपके सारे नोट बन जाएं, आपके पास अवेलेबल हों। आज का सेकंड प्रश्न, सॉरी इलेवन नंबर प्रश्न, राजयोग की प्राप्ति के लिए हठयोग उपयोगी है। इसके साथ ही स्वास्थ्य का संरक्षण, रोग से मुक्ति, सुप्त चेतना की जागृति, व्यक्तित्व विकास, जीविकोपार्जन तथा आध्यात्मिक उन्नति के लिए हठ योग आवश्यक है। आज का अगला प्रश्न, हठ योग के प्रसिद्ध ग्रंथ हठ प्रदीपिका, घेरण्ड संहिता, शिव संहिता आदि हैं। इन सभी के बारे में हम यूनिट पाँच के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं। हठ प्रदीपिका और घेरण्ड संहिता हम पढ़ चुके हैं।
यदि आपने उनके वीडियो नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिएगा। नीचे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कुछ लिंक दे रहे हैं, बाकी आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। शिव संहिता आगामी समय में पढ़ेंगे, हठ योग के अन्य ग्रंथ जो हैं वह भी हम पढ़ेंगे। आज का अगला प्रश्न अब नहीं है, आज बस इतना ही। अगर आप पीडीएफ लेना चाहें तो ले सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।